बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक अर्थशास्त्र से पालमपुर गाँव की कहानी भाग तीन व कक्षा दस में सिंधी विषय में नज़मू बुक से भांगो पहिरियो भाग एक।
आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पालमपुर की खेती के बारे में। तो आइए देखते हैं। बच्चों, खेती पालमपुर की प्रमुख क्रिया है, अर्थात यहाँ के अधिकांश लोग अपनी आजीविका के लिए खेती पर ही निर्भर करते हैं। जैसा कि हमने जाना था ये कि यहाँ की जनसंख्या के पिचहत्तर प्रतिशत लोग हैं वो खेती करते हैं और बाकी के लोग अपने जीविकोपार्जन के लिए अन्य क्रियाएं करते हैं, जैसे कि डेयरी, परिवहन, छोटे-मोटे जो व्यवसाय होते हैं आदि। ठीक है बच्चों, तो पालमपुर में जो खेती है वो उत्पादन की प्रमुख क्रिया है। पिचहत्तर प्रतिशत लोग क्या करते हैं, खेती करते हैं, और बाकी जो पच्चीस प्रतिशत है वो गैर कृषि क्रियाएं, जिसका कि हम बात पहले भी विवेचन कर चुके हैं, वो पच्चीस प्रतिशत लोग करते हैं। तो जो खेती है वो किस पर की जाती है? वो भूमि पर की जाती है। और भूमि कैसी रहती है? भूमि रहती है स्थिर। तो इस स्थिर भूमि से हमें अधिक पैदावार प्राप्त करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए? तो इसके लिए पालमपुर ने क्या किया? पालमपुर ने जो बंजर भूमि थी उसे कृषि योग्य बनाया और पैदावार बढ़ाने का प्रयास किया। इसके अलावा जो भी नई भूमि थी कृषि योग्य बनाकर उस पर भी खेती की, जिससे कि वहाँ की पैदावार बढ़ सके। ठीक है बच्चों, तो 75 प्रतिशत लोग जीविका के लिए खेती पर निर्भर हैं। कृषि उत्पादन में मूलभूत कठिनाई ये है कि खेती के लिए जो प्रयुक्त भूमि है वो कैसी होती है? स्थिर होती है। गाँव की कुछ बंजर भूमि को कृषि योग्य भूमि में बदलकर कृषि उत्पादन बढ़ाने का प्रयास किया गया है। ठीक है, और इसके अलावा यदि हम बात करें पालमपुर की, तो पालमपुर ने स्थिर भूमि में और अधिक पैदावार प्राप्त करने के लिए क्या किया? तो उसके लिए दो प्रणालियाँ अपनाई गई। एक तो है बहुविध फसल प्रणाली और दूसरा है आधुनिक कृषि विधि। ठीक है बच्चों, कि स्थिर भूमि से अधिक पैदावार प्राप्त करने का क्या तरीका है? एक तो है भूमि उत्पादन कैसा होना चाहिए अधिक, उसके लिए दो प्रणाली, एक तो है बहुविध फसल प्रणाली और एक है आधुनिक कृषि विधि, जिन्हें कि हम वन बाय वन पढ़ेंगे। सबसे पहले यदि हम बात करें बहुविध फसल प्रणाली की, तो पालमपुर में क्या किया गया? पालमपुर ने किसी भी भूमि को बेकार नहीं छोड़ा, अर्थात जो भी भूमि थी वहां पर उसने कृषि की ताकि कि कृषि उपज को वो बढ़ा सके, और उसने क्रॉप में भी मैनेजमेंट कर लिया। एक साल में कई फसलें उगाई, जैसे कि हम देखें कोई भी भूमि क्या की उसने बेकार नहीं छोड़ी। समस्त भूमि पर उसने क्या किया? कृषि की। कहाँ की बात कर रहे हैं हम? पालमपुर की। और स्थिर भूमि पर अधिक से अधिक फसल उगाई जाती है, कहाँ पर? पालमपुर में। अब उसने क्रॉप मैनेजमेंट कैसे किया? उसने वर्षा ऋतु में खरीफ फसल उगाई। खरीफ फसल में क्या आते हैं? ज्वार और बाजरा, और इसी को वो पशुओं के चारे के रूप में प्रयोग करने लगा। इसके बाद अक्टूबर दिसंबर में वहाँ उगाई जाती है आलू की फसल, और इसके बाद जो शीत ऋतु आती है उसमें वहाँ उगाई जाती है रबी की फसल, जिसमें आती है गेहूँ, और वो गेहूँ जितना उनके काम आता है उतना वो काम में ले लेते हैं और शेष को वो जाकर बांस के व्यापारियों को बेच देते हैं। हमने पढ़ा था ना कि उसका आसपास के गांवों से भी क्या है, कनेक्टिविटी है। और इसके अलावा भी क्या करते हैं वो भूमि के एक भाग पर गन्ने की खेती करते हैं, जिसकी कि वर्ष में एक बार कटाई होती है, और उस गन्ने को या फिर उसको गुड़ के रूप में कन्वर्ट करके वो शाहपुर के व्यापारियों को बेच देते हैं। तो इस प्रकार से वो क्या करते हैं, अपनी क्रॉप का मैनेजमेंट करते हैं, एक ही साल में कई फसलें लेते हैं। ठीक है बच्चों, देख लेते हैं एक बार। वर्षा ऋतु में क्या उगाते हैं? खरीफ की फसल, जिसमें आती है ज्वार बाजरा, उसी को वो पशु के चारे के रूप में प्रयोग करते हैं। उसके बाद अक्टूबर दिसंबर में आलू, शीत ऋतु में रबी की फसल अर्थात गेहूं। भूमि के एक भाग पर क्या करते हैं? गन्ने की खेती, हम बात कर चुके हैं, जिसकी वर्ष में एक बार कटाई होती है, और गन्ने को कच्चा या गुड़ के रूप में वो किसको बेच देते हैं? शाहपुर के व्यापारियों को।
ठीक है, तो इस प्रकार से जो फसल है, वर्ष में कई फसलों का उत्पादन करना, एक से अधिक फसलों का उत्पादन करना क्या कहलाता है? बहुविध फसल प्रणाली। समझ में आ गया कि वर्ष में एक फसल ना उगाकर कई फसलों को उगाना ही क्या कहलाएगा? बहुविध फसल प्रणाली। जैसा कि पालमपुर में करते हैं, उन्होंने, हमने पढ़ा ना कि शीत ऋतु में अलग फसल, वर्षा ऋतु में अलग फसल, इसके अलावा भी गन्ना अलग, इसके अलावा आलू अलग। ठीक है, तो इसे ही कहते हैं बहुविध फसल प्रणाली। एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फसल पैदा करने को कहते हैं बहुविध फसल प्रणाली, अर्थात इसको इंग्लिश में मल्टीपल क्रॉपिंग भी कहते हैं। तो ये बात थी बहुविध फसल प्रणाली की। ठीक है बच्चों, अब हमने दूसरी चीज़ क्या देखी थी? आधुनिक कृषि विधियाँ। तो पालमपुर में आधुनिक कृषि विधियाँ क्या-क्या काम में ली जाती है और ये क्या होती है? तो आधुनिक कृषि विधियों में आते हैं बच्चों बीज। बीज भी कैसे? उन्नत किस्म के बीज, बिजली, सिंचाई, आधुनिक जो भी मशीनरी है, जैसे कि हम बात करें थ्रेशर, इसके बाद ट्रैक्टर, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक। तो ये सारी चीज़ें किसमें आती हैं? आधुनिक जो कृषि विधि है उसमें। ठीक है बच्चों, यही बात यहाँ पर है कि आधुनिक कृषि विधियों का प्रयोग करके भी उपज को बढ़ाया जा सकता है। हमें उपज को बढ़ाने के दो तरीके मालूम है, एक तो बहुविध और दूसरा है आधुनिक कृषि विधि। आधुनिक कृषि विधि में आती हैं एच वाई वी बीज, अर्थात अधिक उपज देने वाले बीज, या एच वाई वी बीज होते हैं, इसको हम बोलते हैं अधिक उपज देने वाले बीज। बिजली, सिंचाई, आधुनिक मशीनरी, आधुनिक मशीनरी में थ्रेशर, ट्रैक्टर आदि। इसके अलावा रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक। तो अब हम आते हैं पालमपुर में। तो पालमपुर में क्या-क्या है? तो पालमपुर में बिजली की सुविधा है। ठीक है बच्चों, जिसके फलस्वरूप सिंचाई की सुविधा भी हुई है। जब वहाँ बिजली नहीं थी तो क्या करते थे वहाँ के लोग? कुओं से रहट के द्वारा क्या निकालते थे? पानी। उसमें श्रम भी बहुत अधिक लगता था और बहुत कम क्षेत्र में सिंचाई हो पाती थी, जिसके फलस्वरूप उपज भी क्या थी? बहुत कम थी। अब जब से वहाँ बिजली आई तब से वहाँ सिंचाई होने लगी, वो भी किसके द्वारा? नलकूपों के द्वारा। और इससे गांव के बहुत अधिक क्षेत्र में जो खेत है वहाँ पर सिंचाई होने लगी, जिससे फसलों में बहुत अधिक बढ़ोतरी हुई। ठीक है बच्चों, अब हम बात करते हैं इसकी बिजली और सिंचाई की, कि पालमपुर में बिजली और सिंचाई की सुविधा आई। बिजली का प्रभाव सिंचाई सुविधा पर पड़ा। जैसा कि हमने भी कहा, बिजली से चलने वाले नलकूपों से अधिक क्षेत्र में सिंचाई की जा सकती है।
हमने अभी बात की थी कि आधुनिक कृषि विधि में आते हैं बीज, और बीज भी कौन से? एच why we बीज, अर्थात अधिक उपज देने वाले बीज, इनको इंग्लिश में बोलते हैं हाई यील्ड सीड्स। अब ये किस प्रकार के बीज होते हैं और ये परंपरागत जो बीज हैं उनसे किस प्रकार से अलग हैं, उसके बारे में हम जानेंगे कि परंपरागत बीज और आधुनिक बीज दोनों में क्या अंतर है, वो हम यहाँ देखेंगे। आधुनिक बीज जिसे कि दूसरा नाम दिया है एच why we बीज, क्योंकि ये अधिक उपज देने वाले बीज हैं। तो इनका प्रयोग, जो अधिक उपज देने वाले बीज हैं, इनका प्रयोग 1960 के बाद हुआ, अर्थात जब हमारे देश में हरित क्रांति आई उसके बाद ही इनका प्रयोग शुरू हुआ, जबकि पारंपरिक बीजों का प्रयोग पहले से 1960 के पहले से इन्हीं का प्रयोग हो रहा था। तो आप देख पा रहे हैं पारंपरिक बीज और एच why we बीज दोनों में क्या है, अंतर है। आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि दोनों में क्या बताइए अंतर, तो आप इस तरीके से इसका अंतर बता सकते हैं कि इसका प्रयोग तो 1960 तक था और इसका 1960 के बाद हरित क्रांति के बाद से शुरू हुआ। अब जो पारंपरिक बीज है वो उपज तो क्या देते हैं, कम। भाई हमने बात की थी कि 1960 जो हरित क्रांति है उसके बाद ही गेहूं की पैदावार या अन्य फसलों की पैदावार बढ़ी, क्योंकि ये अधिक उपज देने वाले बीज है, तो इससे उसी भूमि पर अधिक उपज प्राप्त होती है। ठीक है बच्चों, अब जो तीसरा अंतर क्या है, जो पारंपरिक बीज है उन्हें कम पानी की आवश्यकता होती है, मतलब कम सिंचाई में भी काम चल जाता है, क्योंकि उपज भी कैसे देते हैं वो कम, जबकि एच why we बीज में पानी की आवश्यकता अधिक होती है। पारंपरिक बीज में कम सिंचाई की आवश्यकता, जबकि एच why we बीजों में अधिक पानी की आवश्यकता। अब जो पारंपरिक बीज हैं वो गोबर और प्राकृतिक खादों का प्रयोग उसमें किया जाता है, जबकि एच why we बीज में रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है, तभी तो अधिक उपज दी जाती है। ठीक है बच्चों, पारंपरिक बीज में गोबर और अन्य प्राकृतिक खादों का प्रयोग किया जाता है, जबकि एच why we बीज रासायनिक उर्वरक और कीटनाशकों का प्रयोग करते हैं। जो पारंपरिक बीज हैं वो किसानों के लिए सस्ते भी होते हैं, क्योंकि वो यहाँ वहाँ से अपने दूसरे किसानों से भी मैनेज कर लेते हैं, जबकि जो एच why we बीज है वो किसानों के लिए बहुत महंगे पड़ते हैं। इसके लिए उन्हें बहुत सारी मशीनरीज भी लगानी होती है, जैसे हमने बात किया रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक, ये भी उनको यूज़ करने होते हैं। इसके लिए किसानों को लोन भी लेना पड़ता है, तो इस प्रकार ये किसानों के लिए काफ़ी महंगे होते हैं। तो अगला अंतर क्या है, पारंपरिक बीज किसानों के लिए क्या होते हैं, सस्ते होते हैं, जबकि एच why we बीज किसानों के लिए कैसे होते हैं, महंगे होते हैं।
ठीक है बच्चों, तो ये था पारंपरिक बीज और एच वाई वी बीजों में अंतर। तो हमारे जो देश है उसमें पारंपरिक बीज 1960 से पहले काम में लिए जाते थे और 1960 के बाद एच वाई वी बीज काम में लिए जाते हैं, जिनसे कि पैदावार बहुत अधिक हुई है। तो हमारे देश में जो आधुनिक कृषि विधि है जिसमें कि आते हैं, हमने बात की अभी कि उन्नत किस्म के बीज, आधुनिक मशीनरी जिसमें ट्रैक्टर, थ्रेशर, रासायनिक उर्वरक, बिजली, सिंचाई, कीटनाशक, इसका प्रयोग सर्वप्रथम जो कहाँ किया गया, हमारे देश में किया गया। इसका सर्वप्रथम प्रयोग पंजाब, हरियाणा और ये उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में। सर्वप्रथम प्रयोग पंजाब, हरियाणा और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के भाग में किया गया और इसके फलस्वरूप क्या हुआ, यहाँ पर पैदावार बहुत अधिक हुई। इसके अलावा इन्होंने बहुत सारी मशीनरी जैसे कि ट्रैक्टर, इनका प्रयोग किया, किसके लिए, कटाई के लिए, जुताई के लिए, तो इसका इनको फल भी प्राप्त हुआ और यहाँ पैदावार बहुत अधिक हुई। जैसा कि हम देख पा रहे हैं कि पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों ने कृषि विधियों का सबसे पहले प्रयोग किया। इन्होंने एच वाई वी बीज, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक आदि का प्रयोग किया, जिसे जुताई व कटाई के लिए मशीन खरीदी, जिससे गेहूं की ज़्यादा पैदावार प्राप्त हुई। ठीक है बच्चों, कि किस प्रकार से भारत के इन राज्यों में रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों और आधुनिक कृषि विधियों का प्रयोग किया गया। अब हम क्या क्या बात कर रहे थे पालमपुर के बारे में। तो पालमपुर में भी रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशकों, एच वाई वी बीज, इनका प्रयोग किया गया। तो इसका क्या परिणाम हुआ, तो पालमपुर में जो पारंपरिक बीज जब प्रयोग किया जाता था तो वहाँ पैदावार थी 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टर पारंपरिक बीज के द्वारा। अब जब इन्होंने एच वाई वी बीज काम में लिए तो इनकी पैदावार दुगने से भी अधिक हो गई, अर्थात हो गई 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टर। आप देख पा रहे हैं एच वाई वी बीज के द्वारा कितनी हुई, 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टर। कहाँ पर, पालमपुर में। तो अब ये क्या करने लगे, जितना गेहूं काम में आता उनका उतना रख लेते, बाकी को ये बेचने लग गए, जिससे इनका मुनाफा भी बढ़ा। अर्थात इन्होंने स्थिर भूमि में ही अपनी पैदावार को बढ़ा लिया, जो कि हमने दो तरीके बताए थे, बहुविध फसल प्रणाली और आधुनिक कृषि विधियाँ। ठीक है बच्चों, अब ये जो आधुनिक कृषि विधियाँ क्या भूमि के लिए सही है, क्या भूमि इनको धारण कर सकती है? नहीं, क्योंकि आधुनिक कृषि विधियों में प्राकृतिक संसाधनों का बहुत अधिक दोहन होता है, जिसके फलस्वरूप क्या होता है, इसमें रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, कीटनाशकों का प्रयोग किया जाता है। ये पौधों को तुरंत मिल तो जाते हैं, जिससे पौधे तो पनप जाते हैं, लेकिन जब ये पानी में मिलकर जाते हैं तो नदियों तालाबों, सागरों में पहुंचकर उनको क्या कर देते हैं, प्रदूषित कर देते हैं। इसके अलावा ये रासायनिक उर्वरक यदि बहुत अधिक मात्रा में यूज़ लिए जाते हैं, अर्थात इनका लगातार प्रयोग किया जाता है, तो भूमि की उर्वरा शक्ति नष्ट हो जाती है। भूमि कैसी हो जाती है, बंजर हो जाती है। जैसा कि हम भारत के कई राज्यों में देख भी पा रहे हैं कि अधिकांश राज्यों में बहुत अधिक यूज़ होने से वहाँ की उर्वरता शक्ति क्या हो गई है, ख़त्म हो गई है। इसके अलावा जो ये आधुनिक कृषि विधि है उसमें बहुत अधिक सिंचाई की गई, पानी का ओवर यूज़ किया गया, जिससे कि भूमि का जल स्तर एकदम नीचे चला गया। तो ये जो प्राकृतिक संसाधनों का दोहन है वो आधुनिक कृषि विधियों में किया गया, जिससे बहुत अधिक नुकसान भी हुआ है, क्योंकि जो प्राकृतिक संसाधन है वो दोबारा जीवित नहीं हो सकते, पुनर्जीवित नहीं हो सकते, क्योंकि ये बहुत सालों में बनते हैं। तो आइए देखते हैं कि आधुनिक कृषि विधियों के क्या हानिकारक प्रभाव पड़े हैं। हमने बात की कि आधुनिक कृषि विधियों ने प्राकृतिक संसाधनों का क्या किया है, बहुत अधिक दोहन किया है। उर्वरकों के बहुत अधिक प्रयोग से मिट्टी की उर्वरता क्या हो गई है, कम हो गई है। नलकूपों से अधिक सिंचाई की गई तो इससे क्या हुआ, भूमि का जल स्तर बहुत कम हो गया है। नलकूपों से सिंचाई के कारण भूमिगत जल का अत्यधिक प्रयोग हुआ है, इससे भूमिगत जल स्तर कम हो गया है। जैसे कि हमने बात की कि प्राकृतिक संसाधन है, उनका दोहन यदि किया जाता है तो ये पुनर्जीवित बहुत मुश्किल से होते हैं, क्योंकि इनको बनने में भी तो बहुत टाइम लगता है। तो यही बात है कि मिट्टी की उर्वरता और भूमिगत जल को यदि एक बार नष्ट होने के बाद पुनर्जीवित करना बहुत कठिन है। आया बच्चों समझ में? तो ये आधुनिक कृषि विधियाँ काम में तो ली जाए, लेकिन कैसे काम में ली जाए, इनको लिमिटेड काम में लिया जाए, उपज को बढ़ाया तो जाए, लेकिन रासायनिक उर्वरकों और कीटनाशकों का प्रयोग कम से कम मात्रा में किया जाए। ठीक है बच्चों, तो क्योंकि भूमि इनको धारण नहीं कर पाती, इससे मिट्टी की उर्वरता शक्ति और भूमि का जल स्तर दोनों ही कम हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, हमने पढ़ा था कि उत्पादन के चार साधन होते हैं, भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यमी। अब पालमपुर के नज़रिए से हम इन चारों उत्पादन के साधनों को पढ़ेंगे कि पालमपुर में इन साधनों का किस प्रकार से प्रयोग हो रहा है। तो सबसे पहले आता है भूमि, जिस पर कि क्या की जाती है, खेती की जाती है। तो वो भूमि जो प्राकृतिक संसाधन है, जो कि प्रकृति द्वारा प्रदत्त है, वो साधन पालमपुर के गांवों द्वारा किस प्रकार से प्रयोग हो रहा है, तो आइए देखते हैं। बच्चों, पालमपुर में 450 परिवार हैं, जैसा कि हम पहले भी बात कर चुके थे। तो इसमें से जो एक तिहाई परिवार अर्थात 150 परिवार ऐसे हैं जिनके पास खेती करने के लिए भूमि ही नहीं है।
ऐसे किसानों को हम भूमिहीन किसान भी कह सकते हैं। और इसके बाद जो 240 परिवार हैं, उनके पास भूमि तो है, लेकिन वो दो हेक्टेयर से कम भूमि है, जो कि कृषि करने के लिए पर्याप्त नहीं है। इसके बाद कितने परिवार बचे? 60 परिवार। उन 60 परिवार के पास भूमि है और वो भी दो हेक्टेयर से ज़्यादा। कुछ किसान तो ऐसे भी हैं जिनके पास 10 हेक्टेयर तक की भूमि भी है। आइए देखें इस डायग्राम के द्वारा। बड़ा सुंदर सा डायग्राम है और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और आपके दिमाग में अच्छे से इम्प्रिंट भी हो जाएगा कि कितने परिवार हैं। 450 450 का एक तिहाई अर्थात 150 परिवार भूमिहीन हैं जिनके पास भूमि नहीं है खेती करने के लिए। इसके बाद 240 परिवार उनके पास भूमि है लेकिन दो हेक्टेयर से कम है और 60 परिवार उनके पास दो हेक्टेयर से अधिक। तो इस प्रकार से कुल कितने हो गए? 450 परिवार। यही बात यहाँ पर लिखी गई है कि खेती के लिए भूमि बहुत महत्वपूर्ण है। भूमि पर ही खेती की जाती है, हवा में तो खेती नहीं की जाती, तो भूमि बहुत महत्वपूर्ण है। पालमपुर में सभी लोगों के पास खेती के लिए पर्याप्त भूमि नहीं है। यहाँ एक तिहाई अर्थात 450 में से एक एक सौ पचास परिवारों के पास भूमि नहीं है और वो लोग अधिकतर कौन से हैं? दलित। हमने बात की थी ना कि दलित परिवार हैं लगभग एक तिहाई, जो कि फूस के मकान में रहते हैं और गांव के एक कोने में रहते हैं, तो वे ही दलित परिवार हैं जिनके पास खेती के लिए भूमि नहीं है। इसके बाद है 240 परिवार के पास भूमि तो है लेकिन दो हेक्टेयर से कम है, जिससे पर्याप्त आमदनी नहीं होती। आमदनी कैसे होगी? क्योंकि दो हेक्टेयर से कम भूमि है, उपज कैसी होती है? बहुत कम हो पाती है, इसीलिए उनको आमदनी भी नहीं होती। शेष जो 60 परिवार हैं उनके पास दो हेक्टेयर से अधिक भूमि है, कुछ के पास तो 10 हेक्टेयर या इससे भी ज़्यादा भूमि है। तो हम क्या देख पा रहे हैं? तीन तरीके के पार्ट्स में बट गए। कौन? पालमपुर के लोग। एक तो वो लोग जिनके पास भूमि है ही नहीं, एक वो लोग जिनके पास भूमि है लेकिन कम है, और तीसरे वो लोग जिनके पास दो हेक्टेयर से ज़्यादा भूमि है, अर्थात औरों के कंपैरिजन में बहुत अधिक भूमि है। इसको हम एक दूसरे डायग्राम के द्वारा भी बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। यहाँ ये बताया गया है कि जो जिनके पास कम भूमि है अर्थात दो हेक्टेयर से कम भूमि है वो तो होते हैं छोटे या सीमांत किसान, और जिनके पास बहुत ज़्यादा भूमि अर्थात दो हेक्टेयर से ज़्यादा या दस हेक्टेयर तक भी भूमि है वो होते हैं बड़े या मझोले किसान। तो यहाँ ये बताया गया है कि किस प्रकार से जो भूमि है उन लोगों के बीच वितरित है। तो ये जो है वो है पचपन पॉइंट चार, ये कृषि क्षेत्र है पचपन पॉइंट चार प्रतिशत, और ये कृषि क्षेत्र है चौवालीस पॉइंट छः प्रतिशत।
आ रहा है बच्चों समझ में? अर्थात ये जो आपको गोला दिखाई दे रहा है उसके 55.4 प्रतिशत का कृषि क्षेत्र और 44.6 प्रतिशत, ये जो डार्क पार्ट है वो तो हो गया 55.4 और जो लाइट पार्ट है वो हो गया 44.6 प्रतिशत। अब ये कृषकों की संख्या कैसे है कि जो 55.4 प्रतिशत कृषि क्षेत्र है वो किसके पास है? ये 15 परसेंट लोगों के पास। ये है 15 परसेंट और ये है पिचासी परसेंट। कहने का मतलब ये है कि कृषि क्षेत्र का 55.4 परसेंट इन 15 परसेंट लोगों के पास है और जो 44.6 परसेंट क्षेत्र है कृषि का भूमि है वो उन पिचासी परसेंट लोगों के पास है। और ये जो डार्क पार्ट वाले लोग हैं वो तो कौन से हैं? बड़े और मझोले किसान। और ये जो लाइट पार्ट वाले हैं वो हैं छोटे और सीमांत किसान। कुछ समझ में आया? मतलब ये डायग्राम आपको ये बता रहा है कि जो कम ज़्यादा भूमि है वो तो कम लोगों के पास है और जो कम भूमि है वो बहुत ज़्यादा लोगों के पास है। तो इस प्रकार से भूमि का कैसा वितरण है? असमान वितरण है। आ रहा है बच्चों समझ में? ये डार्क पार्ट, ये लाइट, इधर ये लाइट और ये डार्क। यहाँ पर जो ज़्यादा है अर्थात डार्क पार्ट, वो यहाँ पर कम डार्क पार्ट अर्थात 55.4 प्रतिशत लोगों के जो कृषि भाग है वो 15 परसेंट लोगों के पास है और जो 44.6 भाग है, प्रतिशत भाग है, वो पिचासी परसेंट लोगों के पास है। ये डायग्राम बता रहा है और इसको हम एक दूसरे डायग्राम के द्वारा पालमपुर गांव में भी देख सकते हैं कि ये पालमपुर गांव की क्या है, भूमि है। ठीक है बच्चों, अब इसमें आप देख पा रहे हैं कि देखो ये कितना बड़ा प्लॉट है, ये कितना बड़ा है, दिख रहा है ना ये प्लॉट्स कितने हैं, बहुत बड़े बड़े हैं। जबकि ये दिख रहे, देख पा रहे हो आप कितना छोटा सा प्लॉट है। ये बीच में ये थोड़े से दो हेक्टेयर से ज़्यादा का है, ये दस हेक्टेयर से भी ज़्यादा के हैं। तो इसी प्रकार से ये दिखाया जा रहा है इस डायग्राम के द्वारा कि पालमपुर में आप ये जो छोटे प्लॉट्स देख रहे हैं वो तो क्या हैं, बहुत कम है और बहुत छोटे-छोटे हैं, और ये जो बड़े-बड़े जो पार्ट्स हैं वो बहुत ज़्यादा भूमि पर फैले हुए हैं लेकिन कम लोगों के पास है। ये डायग्राम आपकी बुक में भी है और आप इसको बुक में भी बहुत अच्छे से देख सकते हैं, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। ये बताता है कि पालमपुर में भूमि का वितरण किस प्रकार से असमान है। जो बड़े प्लॉट हैं, बड़े मतलब अर्थात दस हेक्टेयर तक, दो हेक्टेयर से ज़्यादा के, वो तो बहुत कम लोगों के पास हैं, और ये छोटे-छोटे जो हैं अर्थात जो दो हेक्टेयर से कम के प्लॉट हैं, वो प्लॉट्स मतलब जो हमारी कृषि भूमि है वो बहुत ज़्यादा किसानों के पास है। और वो कौन से किसान हैं? छोटे और सीमांत किसान। और ये जो बड़े प्लॉट्स वाले हैं वो हैं बड़े और मझोले किसान। ठीक है बच्चों, अब आगे हम एक स्टोरी पढ़ते हैं। ये है हमारा गोविंद, क्योंकि हमने अभी बताया ना कि पालमपुर में क्या है, छोटे-छोटे प्लॉट्स हैं, छोटे और सीमांत किसान के पास दो हेक्टेयर से कम का प्लॉट है। तो ऐसा क्यों हो पाता है वो पढ़ेंगे हम इस कहानी के माध्यम से। ये हमारी कहानी है गोविंद की कहानी।
अब आप सोचेंगे कि मैम इसमें गोविंद की कहानी, अर्थात हम तो अर्थशास्त्र पढ़ रहे हैं, अर्थशास्त्र में कहानी कहाँ से आ गई? तो बच्चों, कहानी के माध्यम से ही हम हमारे जो बेसिक कंसेप्ट्स हैं, जो हम बताया जा रहा है आपको, उसको बहुत अच्छे से समझ समझ पाएंगे। तो हम पढ़ रहे हैं गोविंद की कहानी। तो गोविंद है वो एक किसान है और उसके पास भूमि है 2.25 हेक्टर, अर्थात दो हेक्टर से तो ज़्यादा भूमि है उसके पास। तो इसका मतलब वो कौन सा किसान हो गया? बड़ा किसान हो गया। लेकिन अब क्या होता है आगे देखते हैं। उसके तीन बेटे हैं। गोविंद के कितने बेटे हैं? तीन बेटे। अब गोविंद अपना गुजारा कैसे करता है? भाई परिवार तो उसका बड़ा है ना, तो वो खेती पे भूमि, जो उसकी भूमि है उस पर खेती कर लेता है। इसके अलावा उसके पास एक भैंस भी है, उससे वो दूध वगैरह निकाल के उसका काम चल जाता है। अब हो जाती है गोविंद की मृत्यु। गोविंद का क्या हो जाता है? मर जाता है। मरने के बाद जो उसका 2.25 हेक्टर का खेत है, कितने हेक्टर का है ये? 2.25 हेक्टर का, वो उसके तीन बेटों में बराबर बढ़ जाता है। बटेगा ना, क्योंकि हमारे भारतीय समाज में यही होता है कि मृत्यु के बाद जो पिता है उसकी जायदाद पर किसका हक होता है? उनके, उसके पुत्र का, और वो भी कैसा? बराबर। अब उनके पास तो कोई और साधन नहीं थे, तो जो पिता की भूमि है वो तीनों पुत्र को मिल जाती है। और वो कितनी कितनी मिलती है? तीन पार्ट्स में बट गया, तो उन तीनों को पॉइंट पिचहत्तर, पॉइंट पिचहत्तर और पॉइंट पिचहत्तर हेक्टर ज़मीन मिल जाती है। तो इस प्रकार से जो गोविंद का खेत है वो तीन पार्ट्स में बढ़ जाता है और उनके पुत्रों के पास और भी कम ज़मीन रह जाती है। और भी कम मतलब उसके पास तीसरा हिस्सा आएगा ना एक के पास, तो उसमें कि उनको क्या करनी पड़ती है? खेती करनी पड़ती है। और उसमें वो यदि वो आधुनिक कृषि यंत्र लगा दें या फिर बहुविध फसल प्रणाली अपना दें, फिर भी उनके ऊपर जितनी नहीं हो पाती, उनकी आमदनी इतनी नहीं हो पाती कि वो अपने परिवार का पालन पोषण कर सके। इसके लिए उन्हें अपने साल में और भी काम का तलाश करना पड़ता है। तो ये जो कहानी थी गोविंद की, इस कहानी से आपको क्या समझ में आया? बच्चों, इस कहानी से ये समझ में आया कि पालमपुर में गोविंद जैसे और भी बहुत लोग हैं जिनके पास जो ज़मीन है उसके छोटे-छोटे टुकड़े हैं। उन छोटे-छोटे टुकड़ों में यदि वो आधुनिक कृषि विधि को भी अपना लेते हैं तो उनका पर्याप्त उत्पादन नहीं हो पाता, उनकी पर्याप्त आमदनी नहीं हो पाती, जिनसे उनका परिवार का भरण पोषण नहीं हो पाता। और वो कैसे रह जा पा, रह जाते हैं? वो लोग गरीब ही रह जाते हैं। तो ये जो हमने पालमपुर में भूमि का वितरण पढ़ा, तो उससे आपको क्या समझ में आया? उससे बच्चों तीन चीज़ समझ में आई कि पालमपुर में जो भूमि है वो कुछ लोगों के पास तो है ही नहीं और कुछ लोगों के पास भूमि है वो पर्याप्त नहीं है और कुछ लोगों के पास बहुत अधिक भूमि है। इस प्रकार पालमपुर में भूमि का वितरण कैसा है? असमान। यदि आपके पेपर में ये क्वेश्चन आता है कि पालमपुर में भूमि का वितरण कैसा है और किस प्रकार से है तो आप अच्छे से समझा पाएंगे, तो यही ये प्रश्न बनता है। तो आइए देखते हैं कि पालमपुर में भूमि असमान रूप से वितरित है। कुछ लोगों के पास तो भूमि ही नहीं है, कुछ के पास कम भूमि है और कुछ के पास बहुत अधिक भूमि है। तो बच्चों, आज के इस वीडियो में हमने क्या जाना? हमने जाना पालमपुर में भूमि का वितरण कि क्या है कि कुछ लोग अर्थात 450 परिवार में से 150 परिवार के पास तो भूमि ही नहीं है, 240 परिवार के पास 2 हेक्टेयर से कम भूमि है और 60 परिवार के पास 2 हेक्टेयर से ज़्यादा अर्थात 10 हेक्टेयर तक भी भूमि है। इस प्रकार पालमपुर में भूमि का वितरण कैसा है? असमान, जिसको हमने कहानी के माध्यम से बहुत अच्छे से समझा। तो अब हम अगले वीडियो में क्या पढ़ेंगे? अगले वीडियो में हम उत्पादन का साधन, कौन से अगला उत्पादन का साधन? श्रम, कि पालमपुर में श्रम की व्यवस्था किस प्रकार होती है उसे हम जानेंगे। तब तक के लिए आप ये जो भूमि का वितरण है इसको अपनी कॉपी में बहुत अच्छे तरीके से नोट कर लीजिएगा, उसको पढ़ते रहिए, उसको याद करते रहिए और समझते भी रहिए। समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पेपर में यदि क्वेश्चन आएगा तो समझ के ही तो आंसर लिखेंगे। तब तक के लिए thank you.
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा 10 में सिंधी विषय में नज़मू बुक से भांगो पहिरियो भाग एक।
बालको, असीं नसुर में जेके बि पाठ हिन साल असांजा बोर्ड में रखियल आहिनि से पूरा करे चुका आहियूं। हाणे असांजी दरसी किताब साहित्यिक पुष्प जो ॿियो भाङो जेको आहे नज़्म, अॼु असीं उहो शुरू कंदासीं। हाणे नज़्म छा थींदी आहे बालको? नज़्म थींदी आहे कविता, जंहिंखे इंग्लिश में पोइट्री या पोयम बि चइबो आहे। पोयम, पोइट्री, नज़्म, बैत, शाइरी, इहे सभु छा आहिनि? इहे आहिनि हिकु शाइर जा जेके वीचार आहिनि, उन्हनि खे कुझु ई अखरनि में अहिड़ा त वीचार समायल हूंदा आहिनि जेके ॾाढनि घटि अखरनि में ॾाढी वॾी माना चई वेंदा आहिनि। कई बार त ईअं थींदो आहे की जेका हुननि जी ज़ाहिरी माना आहे सा ऐं अंदरूनी माना ॿई अलॻि अलॻि थींदियूं आहिनि। ऐं शाइरीअ जा सिरमौर, असीं चऊं त सिंधी शाइरीअ जा सिरमौर आहिनि शाह, सचल ऐं सामी। इहे आहिनि सिंधी शाइरीअ जा त्रिमूर्ति। हाणे सभिनी खां पहिरियों जेको असांजो बैत रखियल आहे शाह साहिब जो रखियल आहे।
पहिरियों नज़्म में असां शुरू कंदासीं शाह साहिब जा बैत। ऐं इहे हिकु दोहनि जे रूप में थी सघनि था, कुझु लाइनुनि जे रूप में ॾिसी थी सघनि था। तव्हां दरसी किताब खोले वियो ऐं ॾिसो त हुन में जेके तव्हांजा नस्म ऐं नज़र, नज़्म ऐं नसुर ॾिनल आहिनि न बालको, नसुर जेका थींदी आहे सा खुलियल लिखियल हूंदी आहे, खुलियलि अखरनि में ऐं जेतिरो वधीक थी सघे हुनजी व्याख्या कयो तव्हां, जेतिरा अखर तव्हांखे इस्तेमालु कयो उहो करे सघो था। जीअं हिकु मज़मून थींदो आहे, कहाणी थींदी आहे, तंहिंजे रूप में असीं नसुर पढ़ंदा आहियूं। पर नज़्म में घटि में घटि अखर इस्तेमालु कया वेंदा आहिनि ऐं नज़्म ॾुखी थींदी आहे नसुर खां। नज़्म जी लिखियल त कुझु अखर ॿियो आहे पर माना कुझु अलॻि निकिरी सघे थी, यानी ज़ाहिर त असांजे साम्हूं कुझु ॿियो कयो वियो आहे पर अंदरूनी माना कुझु ॿी थी सघे थी। ऐं सभिनी खां जेके वॾो शाइर सिंध में थी गुज़रियो आहे असांजो उहो आहे शाह। शाह साहिब जे बैतनि सां शुरूआत कई वई आहे असांजे हिन पार्ट जी नज़्म जी। शाह साहिब जे बारे में अचो थोरो पढ़ी वठूं। सभिनी खां पहिरीं असांखे पतो त पवे त शाह साहिब ॾिसण में कीअं ईंदा हुआ। ही ॾिसो बालको, तव्हांजे साम्हूं माँ हिकु फ़ोटो लॻाए रखी आहे, तंहिंसां तव्हांखे ॼाण पवंदी त शाह साहिब ॾिसण में कीअं हूंदा हुआ। फ़क़ीरी वेस में रहंदा हुआ ऐं जेके हुआ ही पाण सां गॾु कमंडल रखंदा हुआ ऐं जोगी हुआ। पर इहे जोगी छो ठहिया? शुरूआत त जोगी, पैदा त जोगी कान थींदो आहे न बालको। हिननि जी बि शादी थी हुई पर हिननि जी हिकिड़ी ई शादी थी हुई ऐं हिननि उन जी मौत खां बाद ॿी शादी न कई, छाकाणि त जंहिंसां ही प्यार कंदा हुआ उन्हनि सां ई हिननि जी शादी थी हुई। हिते शाह जो रसालो असांजो जेको आहे सभिनी खां मशहूर सिंधी किताब जेको शाह जी पोइट्री पोयम जंहिंमें समायल आहिनि सो आहे बालको शाह जो रसालो। शाह जे रसालो कीअं ठहियो, कंहिं ठाहियो शाह जो रसालो? शाह साहिब जॾहिं पंहिंजी नज़्म लिखंदा हुआ, कविताऊं लिखंदा हुआ, बैत लिखंदा हुआ, जेकी बि हुननि जे मन में हूंदी हुई त उहे उन्हनि सॼी उमिरि लिखिया। यानी कि थींदो आहे न अंदरां ई जंहिंखे थींदी आहे कि मूंखे त कविता जी रचना करिणी ई आहे ऐं शाह साहिब ओहिड़ा ई आत्मीय कवि हुआ, उन्हनि बैतनि जी रचना कई। पर ज़िंदगी जे आख़िरी ॾींहंनि में उन्हनि दरिया में उहे सभु बैत वहाए छॾिया। छो वहाए छॾिया? छाकाणि त उन्हनि सोचियो कि अगरि माँ अॼु जे ज़माने में या अचण वारी पीढ़ियुनि खे इहे ॾेई वेंदसि न त पोइ हुननि जी ज़िंदगीअ ते ग़लति असर पइजी सघे थो, छाकाणि इहे त मुंहिंजूं भावनाऊं आहिनि, जेको मूंखे सम्झ में आयो सो माँ लिखियो आहे, पर माँ नथो चाहियाँ कि अॻी पीढ़ी ते इन जो को बुरो असर पवे। पोइ बि शाह जे रसाले जी रचना कीअं थी? सवाल उथियो तव्हांजे मन में। शाह जो रसालो जेको आहे, हुननि जा जेके प्रेमी हुआ शाह साहिब जा, उन्हनि शाह साहिब जे जेके बि बैत हुआ उन्हनि खे इकट्ठो करे ठाहियो।
हाणे उहे बैत किथां आया? छाकाणि त उहे त शाह साहिब ख़ुदि वहाए वियो हो। हिकिड़ी औरत हुई ऐं शाह जा जेके पोइलॻ हुआ, यानी कि उन्हनि खे जेके पंहिंजो गुरू मञंदा हुआ, शाह साहिब उन्हनि खे पंहिंजा बैत यादि कराईंदो हो, बरज़बानी उन्हनि खे यादि हुआ। ऐं इहो चयो वेंदो आहे की हुननि जे जेके शिष्य हुआ, पोइलॻ हुआ, उन्हनि सभिनी मिली करे शाह जे बैतनि खे हिकु हंधि इकट्ठो कयो ऐं हुनजी किताब आहे शाह जो रसालो। हाणे ॾिसो बालको, शाह जो रसालो तव्हां गूगल ते सर्च करे ॾिसजो, ॾाढो सुठो जेको आहे कलेक्शन आहिनि पोइट्री जो, पोयम जो। जॾहिं उहो एतिरो कलेक्शन त इहो आहे जेको हिननि खे यादि हो ऐं हुननि इकट्ठो कयो। सोचो त शाह साहिब पंहिंजी पूरी हयात में केतिरियूं न नज़्म लिखियूं हूंदियूं, केतिरा न बैत लिखिया हूंदा। शाह साहिब पंहिंजो जेको आधार आहे कविताउनि जो, सो ठाहियो लोक कहाणियुनि खे। लोक कहाणी थींदी आहे बालको, जेकी बि हिननि कहाणियूं पंहिंजे अबाणनि खां, वॾनि खां ॿुधियूं ऐं ॾिठियूं हुयूं न, उहे शाह साहिब उन्हनि ते बैत लिखिया आहिनि। ऐं इहे जेके आहिनि चइबो आहे की सत सूरमियूं शाह साहिब जूं फ़ेमस आहिनि। हिन सां गॾु गॾु शाह साहिब सुरनि जी बि रचना कई। सुर थींदो आहे बालको जेको कि हुन वक़्तु जो हली रहियो हो, जीअं कि को ॾुख जो सुर थियो, को ख़ुशी जो सुर थियो, त उन्हनि सुरनि ते जेको आहे शाह साहिब पंहिंजी रचनाऊं कयूं। हिन सां गॾु अचो हिन तरफ़ तव्हांखे ॾिसणु ईंदो की शाह जे रसाले में असांखे कहिड़ियूं कहिड़ियूं कविताऊं, कहिड़ियूं कहिड़ा बैत जेके आहिनि उहे मिलंदा। माँ तव्हांखे ॿुधायो की शाह साहिब पंहिंजी कविता जो आधार छा ठाहियो, लोक कहाणियूं ठाहियूं जेको कि हिननि ॾिठियूं हुयूं। त उहे लोक कहाणियुनि माँ सभिनी खां मशहूर कहाणी आहे उमर ऐं मारूईअ जी, हिकु प्यार जी दास्तान आहे। हिन सां गॾु मूमल राणो, ससुई पुनी, पुन्हू सादिया ऐं सरमद, नूरी जाम तमाची, सोहणी मेहर, सोरठ राय ॾियाच, लीला चनेसर। इहे सभु कहाणियूं तव्हां या त कंहिं नसुर जे रूप में या कंहिं नज़्म जे रूप में ज़रूरु पंहिंजे छहें खां वठी अॼु तव्हां ॾहें में आहियो त पढ़ियूं हूंदियूं। अगरि तव्हां फर्दर स्टडीज़ बि हिन ई भाषा में कंदा बालको, हिन लैंग्वेज में, त तव्हांखे ॿियो डिटेल में शाह जे बारे में ॼाणण जो मौक़ो मिलंदो। त हिन तरफ़ जेके लिखियल आहिनि बालको, इहे सभु जेके आहिनि उहे शाह जूं औरतूं आहिनि। मतिलबु कि शाह साहिब हिननि जे आधार ते ई हिननि लोक कहाणियुनि जे जेकी हीरोइन हुयूं, मेन मुख्य पात्र हुयूं, उन्हनि जे आधार ते ई शाह साहिब पंहिंजे बैतनि जी रचना कई आहे। हाणे हिननि में हिननि जी दास्तान बयां कई वई आहे, हुननि जो दुख त ख़ुशी सभु कुझु हिन में शाह जे रसाले में असांखे ॾिसण में अचे थो। हिन खां पहिरीं कि असां बैत शुरू कयूं, तव्हांजे दरसी किताब में शाह साहिब जे बारे में कुझु लाइनूं ॾिसी ॾिनियूं वयूं आहिनि, जेके माँ हिते लिखी रहियूं लिखी रखियूं आहिनि। ॾिसूं उहे ऐं शाह साहिब जो जन्म थियो सोरहं सौ उणानवे ईस्वीअ में। ऐं भिट में थियो हो। शाह साहिब जेको आहे, हाला हवेली में हिननि जो जन्म थियो। किथे थियो हो बालको? हाला हवेली जेका सरहद जे हुन पार आहे ऐं हिननि जे मौत खां पोइ हिननि खे भिट में दफ़नायो वियो आहे, जंहिंखे अॼुकल्ह शाह जो भिट बि चइबो आहे ऐं हिननि जो मौत थियो सतरहं सौ ॿावंजाह ईस्वी में। शाह अब्दुल लतीफ़ भिट सिंधी शाइरीअ जो सिरमौर सिरमौर थींदो आहे सभिनी खां वॾो ऐं दुनिया जे बहितरीन शाइरनि जे कतार में शुमार कयो वञे थो। शुमार यानी शामिल कयो वेंदो आहे। हू शाइर सां गॾोगॾु कामिल दरवेश दरवेश थींदो आहे बालको संत। कामिल यानी ऊंच हस्तीअ वारो हिकु दरवेश बि थी गुज़रियो आहे, यानी संत थी गुज़रियो आहे। इहा असांखे ॼाण पवंदी हिननि जी हीअ फ़ोटो ॾिसण खां पोइ। छाकाणि दरवेश जेके थींदा आहिनि, जेके संत थींदा आहिनि, जेको पंहिंजे जीवन जो आधार ई परमात्मा जी प्राप्ति में लॻाए छॾंदा आहिनि, जंहिंजे जीवन जो आधार ई थींदो आहे की मूंखे त ईश्वर सां मिलणो आहे, ईश्वर जो साक्षात्कार करणो आहे, से ई अहिड़ो चोलो पाईंदा आहिनि। रूहानी यानी कि आत्मिक रहबर पिणु हो। हू तमामु सुठो राॻींदड़ बि हो। राॻींदड़ थींदो आहे बालको जेको राॻ ॻाईंदो आहे, राॻ लिखंदो आहे। ऐं इहो केरु हो? शाह साहिब हो। तंहिं करे ई त हुननि जेको आहे हिननि लोक कहाणियुनि ते पंहिंजा राॻ, पंहिंजा बैत लिखिया आहिनि ऐं असांखे अॼु बि पढ़ण में मज़ो ईंदो आहे त हुन ज़माने में यानी हीअ ॻाल्हि आहे सोरहं सदी, सोरहीं सदीअ जी, सतरहीं सदीअ जी ॻाल्हि आहे, जॾहिं औरंगज़ेब जो शासन हो असांजे मथां, उन वक़्त जी जेका ॻाल्हि आहे हीअ ऐं तंहिं वक़्तु शाह साहिब हिननि शयुनि खां जेकी हल हलचल हली रही हुई, सियासी हलचलूं हलंदियूं हुयूं, मुग़लनि जॾहिं असांजे मथां राज कयो, उन्हनि सभिनी खां परे बैत लिखिया आहिनि ऐं हुननि खे दीन दुनिया सां को लगाव न हो। तंहिं करे तंहिं करे ई शाह जो रसालो असांजे साम्हूं छा थो आणे, हुन वक़्तु जो जेकी जेकी बैत हुआ उहे असांजे साम्हूं आणे थो। ख़ुदाई मस्तीअ में अची, ख़ुदाई मस्ती मतिलबु की ईश्वर सां लाॻापो जॾहिं हुननि खे थींदो हो, जॾहिं हुननि खे लॻंदो हो की ईश्वर मूंखे ॾिसे पियो, ईश्वर मूंसां, परमात्मा मूंसां साण आहे, ॻाइण शुरू कंदो हो। यानी कि अहिड़ा त राॻ उहे ॻाईंदा हुआ जो ईअं लॻंदो हो त ईश्वर लाइ पिया ॻाइनि। संदसि मुरीद उहो शेर कलम बंदि कंदा हुआ। मुरीद यानी कि हुननि जा जेके चाहींदड़ हूंदा हुआ बालको, से छा कंदा हुआ, उहे जेके बि राॻ ॻाईंदा वेंदा हुआ उहे लिखंदा वेंदा हुआ या बरज़बानी यादि कंदा वेंदा हुआ। तंहिं करे ई इहो जेको आहे शाह जो रसालो असांजे साम्हूं अॼु मौजूदु आहे। संदसि शाइरीअ में सूफ़ी मत सां गॾोगॾु भारतीय फ़ैलसूफ़ीअ जो असर पिणु नज़र अचे थो। यानी ईअं न आहे की शाह साहिब जा जेके बैत आहिनि जेके सूफ़ी नज़रिए सां लिखिया विया आहिनि, पर भारतीय संगीत शास्त्र जो बि असर हुनजे मथां नज़र अचे थो। इहो चयो वेंदो आहे की जॾहिं उन्हनि जो आख़िरी ॾींहं हुआ तंहिं वक़्तु ڪي هو جيڪو आहे करबला वञी रहिया हुआ की हाणे मुंहिंजो आख़िरी वक़्तु आहे, छाकाणि त संत दरवेश त उहे हुआ ई, त हुननि सोचियो की हाणे माँ सुठी जॻह ते वञा। त <clears throat> कंहिं उन्हनि खे चयो की भई तूं हिंदू आहीं, तूं सिंधू आहीं, त तूं करबला छो वञी रहियो आहीं? तूं जिते ॼाओ आहीं या जंहिं देश जो आहीं उते ई रहो, तूं करबला न वञ। ऐं ईअं ई थियो, उहे भिट में हुननि पंहिंजा आख़िरी ॾींहं काटिया, आख़िरी ॾींहं उहे भिट में ई रहिया ऐं हुते ई हुननि जो मौत थियो। ऐं अॼु हुननि जी दरगाह जेका आहे सा भिट में ठहियल आहे, जेका सरहद जे हुन पार आहे। बालको तव्हां कॾहिं वञो त ज़रूरु दर्शन कजो, हिन दरवेश जी दरगाह जो पुण्य जी प्राप्ति थींदी। हिते ॾिसो तव्हां, तव्हांजे साम्हूं माँ हुननि जी दरगाह जो हिकिड़ो चित्र मूंखे मिलियो आहे त केॾी न सुठी सिंधी नक़ाशी हिन जे मथां कयल आहे। ॾाढो ई ऊंचा गुंबद ठहियल आहिनि ऐं इहो जेको आहे ॾिसण जोॻो आहे। हर साल हिते उर्स आयोजन कयो वेंदो आहे सरकार पारां, सरहद जे हुन पार जी सरकार जेका आहे उते, ऐं देश विदेश जा माण्हू न केवल सिंधी हिंदू बल्कि धार्मिक भावनाउनि खां मथे उथी करे माण्हू हिते ईंदा आहिनि ऐं हिननि जो दर्शन कंदा, हिननि जी दरगाह जो दर्शन कंदा आहिनि। त बालको इहो थियो शाह जे साहिब जे बारे में। यानी शाह साहिब जे बारे में अगरि असीं ॻाल्हाइण वियूं, चर्चा करण वियूं न बालको, त वक़्तु कीअं निकिरंदो पतो बि न पवंदो, छाकाणि त हिननि एॾियूं सुठियूं रचनाऊं कयूं आहिनि जो चई खणी बसि कर। त अचो शुरू कयूं असां असांजो बैत जेके शाह साहिब द्वारा लिखियल आहिनि। तव्हां पाण सां गॾु तव्हांजी कॉपी, किताब, दरसी किताब, पेन ऐं पेंसिल खणी वेंदा, छाकाणि त इहा नज़्म आहे ऐं नसर खां थोरी ॾुखी थींदी आहे। असांखे अखरी माना बि सम्झणी आहे ऐं ज़ाहिरी माना बि सम्झणी आहे। हिन तरफ़ ॾिसो, जेतिरो मुंहिंजी कोशिशि रही आहे की जेके बि ॾुखिया लफ़्ज़ अचनि था तिन जी माना माँ हिन साइड लिखी रखी आहे। हाणे तव्हांखे छा करिणो आहे, इहे जेके ॾुखिया लफ़्ज़ आहिनि इहे ॾिनल त आहिनि, इन्हनि जी माना तव्हांजे बैत खां पोइ सभु न आहिनि, त कोशिशि मुंहिंजी इहा रही आहे की हर हिकु ॾुखे लफ़्ज़, नए लफ़्ज़ जी माना माँ हिते लिखी रखां ऐं तव्हां ॾिसंदा। त सभिनी खां पहिरियों असीं ॾिसंदासीं अलिफ़। अलिफ़ इन जो मतिलबु थींदो आहे पहिरियों अखर ऐं वर्क यानी कमु यानी पन्नो। हूअं वर्क थींदो आहे को कमु ऐं हिते ॾिनल आहे पन्नो यानी कंहिं किताब जो पन्नो। बालको अगरि तव्हां असांजी अरबी लिपि ॾिठी हूंदी, सम्झी हूंदी, त असांजो जेको पहिरियों अखर थींदो आहे न, जंहिंखे अलफ़ चइबो आहे या अ चवंदा आहियूं, सो ही थींदो आहे। हिन खां पियो असांजा ॿिया अखर जेके थींदा आहिनि न, अलफ़ अंब, बे बल्ला, बे ॿकरी, पे पन्नो, इहे सभु शुरू थींदा आहिनि। पर असांजो पहिरियों पहिरियों अखर कहिड़ो आहे? अलफ़। अलफ़ यानी कि अल्लाह, परमात्मा। त उन जे लाइ अलफ़ हिते अखर यूज़ कयो वियो आहे। अखर पढ़ अल्फ जो, वर्क सभु विसार, अंदरि तूं उजार, पना पढ़ंदे केतिरा। छा था चवनि शाह साहिब, अखर पढ़ अल्फ़ जो, यानी परमात्मा खे दर्शन कर, परमात्मा जो दीदार कर। तूं किताबूं पियो पलटी, अॼु तुंहिंजे हथ में गीता आहे, अॼु तुंहिंजे हथ में कुरान आहे, अॼु तुंहिंजे हथ में ग्रंथ आहिनि। तोखे लॻे थो त मूंखे ईश्वर जी प्राप्ति हिननि ग्रंथनि खे पढ़ण सां थींदी, मूंखे पतो पवंदो की अरे माँ परमात्मा खे कीअं ॻोल्हियाँ, कीअं परमात्मा जो दीदार कयां, दर्शन कयां। पर तूं केतिरा पन्ना पलट, वर्क मतिलबु पन्ना हिते ॾिनल आहे ॿालको, विसारे छॾ। इहा विसरी वञ ॻाल्हि की पन्ना पलटण सां, ग्रंथ पलटण सां तोखे ईश्वर जी प्राप्ति थींदी, छाकाणि त शाह साहिब ख़ुदि बि कुरान हमेशह पाण सां गॾु रखंदा हुआ ऐं हुनखे पढ़ंदा हुआ। त उहे छा था चवनि की ईश्वर जी प्राप्ति पन्ना पलटण सां, किताब पढ़ण सां न थींदी, भले तूं केतिरा बि अखर पढ़ी छॾ। हिन करे असांखे अफ अखर ॾिनो वियो आहे की अखर पढ़, अल्फ़ अल्फ़ यानी परमात्मा लाइ चयो वियो आहे, अलाह लाइ चयो वियो आहे की ईश्वर जो दीदार करण लाइ तोखे परमात्मा खे ॼाणणो आहे, उहो ई तुंहिंजी सची पढ़ाई आहे। अंदरि तूं उजार, पन्ना पढ़ंदे केतिरा। अंदरि तूं उजार मतिलबु तूं पंहिंजे अंदरि झांती पाए ॾिस, पंहिंजो पाण खे ॾिस, पंहिंजे अंदरि ॾिस त ईश्वर जो साक्षात्कार तोखे थींदई। तोखे ईअं लॻे थो त माँ हेतिरा किताब पढ़ी वरिता, माँ त पढ़ाकू आहियाँ, माँ त होशियार थी वियो आहियाँ, मूंखे ज्ञान मिली वियो, माँ त ज्ञानी ज्ञानचंद थी वियो आहियाँ। पर इहो न आहे, ईश्वर जी प्राप्ति करणी आहे त तोखे पंहिंजो अंदरि में ई झांती पाए ॾिसणी आहे। तोखे ख़ुदि पतो पवंदई की माँ जेको करे रहियो आहियाँ ग़लति करे रहियो आहियाँ, सही करे रहियो आहियाँ। छाकाणि त असीं छा आहियूं, हिन दुनिया जा सभिनी खां वधीक सूझ बूझ समझदारी वारा प्राणी आहियूं। छो आहियूं? छाकाणि त असीं इंसान आहियूं। असांखे सही ऐं ग़लति जी ॼाण आहे। असांखे इहो पतो आहे की जेको असां चई रहिया आहियूं, जेको असां करे रहिया आहियूं, सो सही आहे या ग़लति आहे। बालको, हाणे इहो असांखे कीअं पतो पवंदो की असां सही आहियूं या ग़लति आहियूं? जॾहिं असां चोरी था कयूं, हलो चोरी छॾियो, असां कंहिंसां कूड़ ॻाल्हाए छॾियो की अरे माँ जेको आहे तूं मूंखां पैसा घुरण आई आहीं, कान्हनि मूं वटि पैसा, जबकि असां वटि भरिया पिया आहिनि। हाणे मदद कई करणी न आहे त मना करे छॾिजे, पर असां छा कयो, कूड़ ॻाल्हाए छॾियो। त अगरि हू इंसान सचे मन सां इंसान आहे, हुनखे च पतो पवंदो की माँ ही ग़लती कई आहे, माँ हुन सां कूड़ ॻाल्हाए करे पंहिंजो पाण खे बचाइण जी कोशिशि कई आहे त माँ इहो ग़लति कयो आहे। ऐं इहा क्षमता कंहिंमें आहे? कंहिं जानवर में न आहे, इहा रुॻो असां इंसाननि में आहे। छाकाणि त असांखे पतो आहे की माँ अंदरि में जेको सोचां थो उहो सही सोचां थो, जेको माँ चयो आहे सो सही सोचो आहे, सही चयो आहे या ग़लति चयो आहे। त हे इंसान जेकी तोखे अंदर में तूं ख़ुदि में झांती पाए ॾिसंदे, ख़ुदि खे सोचण वीचारण जी शक्ति तो में ॾिनी वई आहे त तूं सोच, तोखे पतो पवंदई की परमात्मा किथे मिलंदो, मुंहिंजे अंदरि ई मिलंदो। सच्चाई जे रास्ते ते हलंदे, धर्म जे रास्ते ते हलंदे, उहो ई तुंहिंजो सचो इंसान तोखे बणाईंदो, न की तूं पन्ननि ते पन्ना पलटंदो वञ, किताबुनि ते किताबूं पढ़ंदो वञ, उहा सची भक्ति न आहे। त इहो आहे बालको पहिरियों पहिरियों बैत शाह साहिब जो असांजे नज़्म पहिरीं जो। उम्मीद आहे त तव्हां सम्झंदा पिया अचो, ॾुखियनि लफ़्ज़नि जी माना, नवनि लफ़्ज़नि जी माना कॉपीअ में लिखंदा पिया अचो। हाणे ॾिसूं ॿियो बैत कहिड़ो आहे। निहाईअ खां नींहं सिख मुंहिंजा सिपरी। हाणे निहाई छा थींदी आहे? निहाई लोह, ॾिसो हिन तरफ़ लिखी रखियो आहे, निहाई थींदो आहे लोह, नींहं थींदो आहे प्रेम प्यार, सुपरी प्रीतम प्रेमी खे, सुपरी हूअं हिते ईश्वर खे बि चयो वियो आहे, ॿाफ थींदी आहे दाह कढण, यानी चवंदा आहियूं न हुन त ॿाफ बि न कढी, हेॾो दुख में हुओ। त अचो त ॾिसूं निहाईअ खां नींहं सिख मुंहिंजा सुपरी, सड़े सारो ॾींहुं ॿाहिरि ॿाफ न निकिरे। त कंहिं खां असांखे छा सिखणो आहे? निहाईअ खां नींहं करण। निहाई थींदो आहे लोह, लोह जेको थींदो आहे तंहिंखे लोहार पहिरीं पूरो गरम नथो करे छॾे, चाहे हेतिरो टुकड़ो हुजे चाहे हेतिरो वॾो टुकड़ो हुजे, जेसि ताईं उहो लोह पूरो गर्म थी करे ॻाढ़ो नथो थी वञे तेसि ताईं हुनखे लोहार पियो तपाईंदो पियो तपाईंदो। जीअं ई हू ॻाढ़ो बिल्कुलु गर्म थी वियो आहे त हुनखे आकार ॾियणु शुरू कंदो आहे, ठोके ठोके मारे मारे हुनखे आकार ॾियणु शुरू कंदो आहे। केरु? लोहार। त असांखे प्रेम करण, नींह करण कंहिंखां सिखणो आहे? हुन लोहे जे टुकड़े खां सिखणो आहे की हुनखे मारियो पियो वञे, हुनखे ठोकियो पियो वञे, हुनखे तपायो पियो वञे, तंहिं हूंदे बि हू छा कान कंदो आहे, अंदरां ॿाहिरि ॿाफ न कढंदो आहे, पंहिंजो दुख ज़ाहिर न कंदो आहे। हुन लोह जे टुकड़े खे, लोहे खे इहो बि न पतो आहे की साम्हूं वारो लोहार हुनखे छो पिटे रहियो आहे, छो हुनखे कहिड़ो आकार अॻियाँ हली करे मिलणो आहे। लोहे जो तओ बि ठहंदो, लोहे जी तई बि ठहंदी, थी सघे थो दर ठहे, थी सघे थो हिकिड़ी मामूली किल ठही वञे उन लोहे माँ, पर तंहिं हूंदे बि लोह पंहिंजो जेको कर्तव्य आहे, पंहिंजो कमु आहे, उहो न छॾंदो आहे। उहो तपिजे पियो, दुख हुनखे मिले पियो, पर तंहिं हूंदे बि ॿाफ ॿाहिरां न कढंदो आहे। सॼो ॾींहुं सड़ण खां पोइ, ही लाइन छा लिखियल आहे? सड़े सारो ॾींहुं, सॼो ॾींहुं सड़े साड़े साड़ींदा आहियूं, तॾहिं वञी करे हुनखे कोई शेप, कोई आकार मिलंदो आहे। त असां खां इहा शइ की निहाईअ खां नींहं सिखणो आहे, लोहे खां सिखणो आहे, निहठाई प्रेम करण सिखणो आहे। त ॾिसो बालको, शाह साहिब ॿिन्ही लाइनुनि में केॾी वॾी माना असांजे साम्हूं रखी छॾी आहे ڪه असांखे लोह खां सिखिया पिराइणु घुर्जे। जॾहिं असीं पंहिंजे पाण खे तपाईंदासीं, तपाइण जो मतिलबु इहो कान्हे पंहिंजो पाण खे थप्पड़ हणणु, दुख ॾियणु, इहो न आहे। तपाइण जो मतिलबु आहे महिनत करणु, जफ़ाकशी करणु। करण जोॻा कम जॾहिं असीं कंदासीं बालको त उन माँ कुझु ज्ञान ई त हासिल थींदो। मान लो अॼु मूंखे केरु चवे वठ ही कलर अथई, हीअ पेंसिल अथई, हीअ तोखे पन्ना अथई, ड्राइंग ठाहे। हाणे माँ पुठियाँ हटी वञा की भई न न मूंखे त ड्राइंग ईंदी ई कान्हे, मूंखे त कान ईंदो आहे, त ही छा थी वियो, माँ त कोशिश ई न कई, पहिरीं हार मञी वेठमि। कोशिश कंदासीं, उदम कंदासीं त कुझु सिखण लाइ मिलंदो। पंहिंजो पाण खे तराशींदा रहो, पंहिंजो पाण खे तपाईंदा रहो, जीअं लोह पंहिंजे पाण खे तपाए करे ॿाफ बि न कढंदो आहे ऐं कुझु नयो हुन माँ असांखे प्राप्त थिए थो। त असांखे छा सिखणी आहे? निहाईअ माँ नींहं, लोहे माँ असांखे सिखिया पिराइणी आहे। जीअं हू पंहिंजो पाण खे सॼो ॾींहुं तपाए थो, हुनखे कहिड़ो आकार मिलणो आहे इन जी परवाह कए बिना। हाणे ॾिसूं टियों बैत। सॼण ऐं साणे हूँ कंहिं अणासे विसरे, हैफ तन खे होए वतन जिन विसारियो। हिन तरफ़ ॾिसो बालको, मीनिंग सॼण मतिलबु थींदो आहे सॻो प्रेमी, अणासो मतिलबु बेहया बेशर्म, हैफ थींदो आहे लानत या शर्म बि हिनखे असीं चई सघूं था, यानी कि हैफ तन खे होए शर्म अचणु घुर्जे पंहिंजे मथां, विसारियो विसरण। हाणे कंहिंखे शर्म अचणु घुर्जे हिन में? उन्हनि खे शर्म अचणु घुर्जे जिन पंहिंजे वतन खे विसारे छॾियो आहे। असां पंहिंजे सॼण खे विसारूं था। सॼण मतिलबु कि जेको असांजो सॻो आहे, प्रेमी आहे, घर में आहे, जंहिंसां असां प्रेम कंदा आहियूं या सॻो हुजे असांजो, उन्हनि खे असां हमेशह पाण सां गॾु रखणु चाहींदा आहियूं, चाहे उहो हिकु पत्नी हुजे, चाहे हिकु पति हुजे, चाहे असांजा ॿार, चाहे माता पिता जेके असांजा घर जा वासी आहिनि या जेके असांजा मित्र दोस्त आहिनि, तिन खे छा कंदा आहियूं असां पाण सां गॾु ई रखणु चाहींदा आहियूं, हमेशह चाहींदा आहियूं कि उहे ख़ुशि रहनि ऐं असां हुननि जी भलाई चाहींदा आहियूं। त पोइ असां वतन खे छो विसरी विया आहियूं? सभिनी खां पहिरीं त केरु आहे? असांजो वतन आहे। इहा ॻाल्हि अॼु जे परिप्रेक्ष्य में सालो साल पहिरीं शाह साहिब लिखी छॾी कि हीअ जेका असांखे वतन मिलियो आहे, जंहिं देश जा असां वासी आहियूं न बालको, सां असांखे ॾाढो ॾुखियाई ॾाढी मुश्किलातुनि सां हासिल थियो आहे। छो? छाकाणि त कई दरवेशनि, पीरनि, देश भक्तनि पंहिंजी जान जी क़ुर्बानी ॾिनी, पोइ वञी करे इहे असांखे वतन असांजो पंहिंजो मिलियो आहे, आज़ादी मिली आहे। तव्हां पिछले साल नाए में किताब में पढ़ियो हूंदो हेमू कालाणी जे बारे को बारे में बालको त कहिड़नि शहीद असांजा थिया आहिनि, तिन असांजे देश लाइ क़ुर्बानी ॾिनी ऐं असां अॼु आज़ाद घुमी रहिया आहियूं। तंहिं करे हुननि खे हैफ अचणु घुर्जे। कंहिंखे हैफ अचणु घुर्जे? जिन वतन खे विसारे छॾियो आहे। त माँ मुंहिंजो।
पाड़ो, घर, हिननि सभिनी खां मथे उथी करे असांखे कंहिंखे रखणो आहे? पंहिंजे वतन खे, पंहिंजे देश खे। यानी हिन में शाह साहिब असां में देश भक्ति जी भावना जागृत कंदे इहो बैत लिखियो आहे की असां पंहिंजनि खां मथे उथी करे पहिरीं कंहिंजे बारे में सोचूं, पहिरीं पंहिंजे वतन, पंहिंजे देश जे बारे में सोचूं त उहो उन जी भलाई ऐं उनजे देश जे माण्हुनि जी जेका रखिया उन्हनि जी भलाई, उहो मुंहिंजो पहिरियों कर्तव्य आहे। साइमी सदाई कर मथे सिंध सुकार, दोस मिठा दिलदार आलम सभु आबाद करी। साइमी थींदी आहे ॿार को तराजू, वेइंग स्केल जंहिंखे इंग्लिश में चवंदा आहियूं असां, सा साइमी जी ॻाल्हि कई वई आहे। दोस्त यानी दोस्त, असांजो मित्र, असांजो सखा, असांजो फ्रेंड। आलम थींदो आहे हिन में जॻ खे ॿुधायो वियो आहे, यानी संसार जे बारे में चयो वियो आहे। त कहिड़ी साइमी मथे रखणी आहे? सिंध सुकार। हिते असांजे देश सिंध जे बारे में चयो वियो आहे की अगरि असांखे साइमी ॾिनी वञे, असांखे तुलना करणी हुजे ऐं कंहिं शइ खे मथो रखणो हुजे, यानी माँ मुंहिंजो परिवार ऐं ॿिए तरफ़ हुजे असांजो सिंध, त असांखे देश खे मथे रखणो आहे। असांजी क़ुर्बानी ॾियणी पवे, चाहे सभु कुझु न्योछावर करिणो पवे, पर असांखे पंहिंजे देश लाइ हमेशह तयारु रखणो रखणो आहे। यानी सभिनी खां पहिरीं कंहिंजे बारे में सोचणो आहे? आम माण्हुनि जे बारे में, मुंहिंजे देश लाइ, मुंहिंजे प्यारे भारत लाइ जेको सभु कुझु सही आहे उहो हिन जे बारे में असांखे सोचणो आहे। दोस्त, दोस्त यानी दोस्त, असांखे मिठा दिलदार, दिलदार थींदा आहिनि ॿालको वॾी दिल वारा। लिखी छॾियो इहे कॉपीअ में तव्हां, दिलदार थींदो आहे वॾी दिल वारो। असांखे केरु मिलंदो आहे? असांजा दोस्त मिठा दिलदार वॾी दिल वारा मिलनि था। आलम सभु आबाद करी त उहे जेके आहिनि उन्हनि सां मिली करे असांखे सॼे जॻ जो कल्याण करिणो आहे। यानी शाह साहिब चवनि था हमेशह माँ, मुंहिंजो ऐं मुंहिंजी घरवारी, मुंहिंजो घर वारो, मुंहिंजो देश, मुंहिंजो दोस्त, यानी मुंहिंजे खां मथे उथी करे जेको सॼे संसार लाइ सोचणो हुजे, सॼे संसार लाइ सभु आम माण्हुनि लाइ जेको सही हुजे उहो ई असांखे जेको आहे सोचणो आहे। ऐं इहो ई असां सोचींदासीं तॾहिं छा थींदो? आबाद थी वेंदो असांजो देश। यानी जॾहिं असां माँ खां उथी असांजे बारे में, सभिनी जे बारे में सोचंदासीं तॾहिं असांजे देश जो कल्याण थींदो ऐं देश जो कल्याण थींदो, देश जो जेके दुख दूर थींदा, अॻियाँ वधंदो त असां पाण ई अॻियाँ वधी वेंदासीं, असांजो कल्याण पाण ई थी वेंदो। त हिन बैत में शाह साहिब कंहिंजे बारे में ॿुधायो आहे? मातृभूमि जे बारे में देश भक्ति जी भावना असां में जॻाईंदे लिखनि था की असांखे माँ माँ मथे उथी करे असांजे देश जे बारे में सोचणो आहे। ॾिसूं त अॻिलो बैत कहिड़ो ॾिनल आहे? ॾातार त तूं ॿिया सभई मंगणा, मींहुं मुंदाइता वसणा, सदा वसी तूं। ॾातार मतिलबु ॾियण दाता हिते परमात्मा खे, ईश्वर खे, गॉड खे, भॻवान खे, इन खे छा चयो वियो आहे? ॾातार चयो वियो आहे। ॾातार मतिलबु ॾियण वारो। मंगणा यानी भिखारी फ़क़ीर। केरु आहिनि भिखारी फ़क़ीर? असीं आहियूं। छाकाणि को बि दुख अचे कान ऐं हली हलूं मंदिरनि में टिकाणनि में की हे भॻवान मुंहिंजी पूर्ति करे छॾ, मुंहिंजो इहो कमु करे छॾ त माँ तोखे हेतिरो प्रसाद चाढ़ींदोमई। त कंहिं वटि वेंदा आहियूं? ईश्वर वटि। त तूं त छा आहीं? हे भॻवान ॾियण वारो ऐं माँ त भिखारी आहियाँ। मींहुं यानी हिते बरसाति, मींहुं पए पियो चवंदा आहियूं न, त उहो मींहुं यानी बारिश, बरसाति, रेन चयो वियो आहे। त ॾातार त तूं, हे परमात्मा, ॾियण वारो त तूं ही आहीं, हमेशा असांजे मथां पंहिंजी रहमत जी बरखा करण वारो केरु आहीं? तूं आहीं। मींहुं मुंदाइता वसरा सदा वसी तूं। यानी मींहुं जॾहिं ईंदो आहे न, बारिश थींदी आहे त हुनजो हिकु निश्चित समय थींदो आहे, भई हिन वक़्तु खां हिन वक़्तु ताईं बारिश थींदी ऐं उन वक़्तु अची करे हूअ वेंदी हली आहे। पर ऐ दातार तुंहिंजी जेका आहे दया जी बारिश जी त कोई मुंद ई कान्हे, कोई ऋतु कान्हे, तूं त हमेशा पंहिंजी रहम जो वसकारो असांजे मथां करी पियो, यानी तुंहिंजी रहमत हमेशा असांजे मथां वहे पई। जॾहिं बि असीं पंहिंजो दुख खणी तोखे यादि कयूं था त तूं असांजो उहो दुख परते करे थो छॾी। त शाह साहिब हिते कंहिंखे मञियो आहे? ईश्वर खे, परमात्मा खे यादि कयो आहे, देश खे यादि कयो आहे। हिते ॿालको चारि या पंज जेके बि बैत ॾिनल आहिनि तिन में सभिनी जी माना अलॻि अलॻि आहे, पर तंहिं हूंदे बि हिकु कॉमन पॉइंट इहो आहे की शाह साहिब दातार यानी ईश्वर खे यादि कंदे इहो बैत लिखियो आहे की हे ईश्वर, हे परमात्मा, तूं ई असांखे ॾियण वारो आहीं, तुंहिंजी रहमत जो वसकारो कॾहिं बंदि नथो थिए, का लिमिट न आहे हुनजी। जॾहिं जॾहिं असीं तोखे यादि कयो आहे तॾहिं तॾहिं तो पंहिंजी रहमत असांजे मथां रखी आहे। त इहो बैत ॿालको शाह साहिब जो पहिरियों पहिरियों बैत जेको असांजे नज़्म सेक्शन में रखियल आहे हिते ई ख़तमु थियो। उम्मीद कयां थी की तव्हां शाह साहिब जे बारे में ॿिया बि जेके बैत आहिनि से पढ़ंदा, ॻोल्हींदा ऐं मिलंदा तव्हांखे, छाकाणि त हुननि में ॾाढी सुठी माना समायल आहे। मिलूं था हाणे हिन जेको पाठ आहे नज़्म जो पहिरियों जेको उनजे ॿिए पार्ट में, जंहिंमें असीं सवालनि जा जवाब कंदासीं। तेसीं ताईं नमस्ते।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक अर्थशास्त्र से पालमपुर गांव की कहानी भाग तीन व कक्षा दस में सिंधी विषय में नज्मों बुक से भांगो पहिरियो भाग एक।
प्यारे बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए, इसलिए शिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए हैं नो बैग डे।
यहाँ आप करियर से संबंधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल व मनोरंजक कहानियां सुनेंगे। नई जानकारियों का लाभ व ढेर सारा मनोरंजन नो बैड डे के साथ देखना ना भूलें शिक्षा दर्शन। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur three one three double zero one.